दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो फोटो आप देख पा रहे हो दोस्तों, इस फोटो का बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए सिंपली आपको अपने कीबोर्ड में डिलीट बटन को प्रेस करना है और आपका किसी भी फोटो का बैकग्राउंड कुछ इस प्रकार से आप डिलीट कर पाएंगे। तो दोस्तों मेरा नाम है रितेश और RITESH GUIDE की इस कमाल की नई वीडियोस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना फोटोशॉप 7.0 हो या कोई भी वर्जन का फोटोशॉप हो, आपको सबसे पहले अपना फोटोशॉप को अपने कंप्यूटर में ओपन कर लेना है। तो दोस्तों मेरा यहाँ पे फोटोशॉप 7.0 वर्जन का फोटोशॉप ओपन हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपना फोटो को यहाँ पर इसके अंदर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर ये जो फोटो है, इस फोटो को मैं ड्रैग करके यहाँ से ओपन कर सकता हूँ, या फिर इसका दूसरा तरीका मैं बताता हूँ। यहाँ पर आपको फाइल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ओपन का एक ऑप्शन मिल रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपके सामने फोल्डर खुल जाएगा और यहाँ से आपको चूज करना है कि आपका फ़ोटो कहाँ पर है। तो देखिए यहाँ पर हमारा फ़ोटो आ चुका है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा और नीचे ओपन का ऑप्शन मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर फ़ोटो आपका अपने फोटोशॉप के अंदर ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों फोटोशॉप 7 में आपको इस प्रकार के फ़ोटो का अगर बैकग्राउंड चेंज करना है तो काफ़ी मेहनत और मशक्क़त वाली चीज़ हो जाती है। सबसे पहला तरीका है पेन टूल से आप कर सकते हो, दूसरा तरीका है पॉलीगन एंड लेजर टूल से, और तीसरा तरीका है यहाँ पे रेजर टूल की मदद से आप इसको इसका बैकग्राउंड को इरेज कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि आजकल की टेक्नोलॉजी काफ़ी बढ़ चुकी है और मैं आपको कुछ एडवांस चीज़ें बताऊंगा जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से वन क्लिक के अंदर अपना किसी भी फोटोशॉप में अपना बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको चलना पड़ेगा गूगल क्रोम में। यहाँ पर आपको टाइप करना है रिमूव बीजी। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे रिमूव बीजी के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा और यहाँ पे फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपका जो वेबसाइट है वो रिमूव बीजी का वेबसाइट ओपन हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों आपको फाइल को अपना अपलोड करना है, यानी अपना फुटेज को अपलोड करना है। मुझे क्या करना है, यहाँ पे अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि कहाँ पर आपका फोटो हो, उस फोटो को आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपना फोल्डर सेलेक्ट कर लिया हूँ, फोटो को भी सेलेक्ट कर लिया हूँ और ओपन के ऊपर क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पर जो फोटो है वो आपका बहुत ही आसानी से अपलोड हो जाता है इसके अंदर। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हमारा फ़ोटो तो अपलोड हो चुका है और एकदम से फ़ोटो का बैकग्राउंड जो है गायब हो चुका है, यानी कि अभी आपका काम हो चुका है, आपका फ़ोटो का बैकग्राउंड जो है वो रिमूव कर दिया गया है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर डाउनलोड वाले बटन पे मैं क्लिक करता हूँ और जैसे ही डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर देखिए आपका जो फ़ोटो है वो डाउनलोड हो चुका है। इस फोल्डर वाले आइकन पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर साइड में आप देखेंगे कि आपका जो फ़ोटो है वो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसको सीधा ड्रैग करके अपने फोटोशॉप के अंदर इसको ओपन कर लूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो फोटो है ये आपका बैकग्राउंड जो रिमूव किया था आपने वेबसाइट से वो फोटो है, और ये वाला जो फोटो है दोस्तों ये आपका फोटो जो है वो ओरिजिनल वाली फ़ोटो है।
दोस्तों दोनों में आपका फ़र्क बस इतना है कि ये जो ओरिजिनल फोटो है इसकी क्वालिटी ओरिजिनल है और ये जो फोटो है दोस्तों इसकी क्वालिटी लो है, क्योंकि क्योंकि दोस्तों आपने free of cost background remove का इस्तेमाल किया है तो यहाँ पर आपकी क्वालिटी लूज होके मिलता है। अब यहाँ पर मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से इस प्रकार के फ़ोटो का क्वालिटी को इन्हेंस करके आप ओरिजिनल क्वालिटी में कैसे ला सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले विंडो मेनू में जाना है, यहाँ पर विंडो मेनू, और उसके बाद यहाँ पर आपको लेयर वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे ही आप लेयर वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, साइड में आप यहाँ पर देखेंगे कि लेयर वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर इनेबल हो चुका है। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे जो ओरिजिनल वाला इमेज है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप टूल्स बार देख रहे हैं, इस टूल्स बार के ऊपर में यहाँ पे क्रॉप टूल का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ऊपर में यहाँ पर आप जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है फ्रंट इमेज, यहाँ पर जो बटन दिख रहा है, तो सबसे पहले आप क्लियर पे क्लिक कर दीजिए और फ्रंट इमेज के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, क्लिक करने के बाद क्या होता है कि यहाँ पर ये जो इमेज आपने सेलेक्ट की है इसका फ्रंट इमेज पे क्लिक करने के बाद इसकी जो ओरिजिनल साइज है वो यहाँ पर Photoshop ने इसको सेलेक्ट कर चुका है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको कि यहाँ पर ये जो आपका जो remove background वाला जो इमेज है इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपने क्रॉप का जो यहाँ पे बटन है अभी तक आपको सेलेक्ट रखना है और सेलेक्ट रखने के बाद आपको यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड जो किया हुआ जो फोटो है रिमूव किया हुआ इसके ऊपर आपको इस प्रकार से क्रॉप टूल की मदद से यहाँ पर इस प्रकार से चलाना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो सिलेक्शन है मैंने किया है, उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड में एंटर बटन को प्रेस करना है। ये यहाँ पे डबल क्लिक कर दीजिए, फोटो जो है थोड़ा सा इन्हेंस हो जाएगी, मतलब इसकी क्वालिटी और इसकी क्वालिटी सेम हो जाएगी। इसका मतलब ये नहीं कि मैंने सिर्फ क्रॉप कर देने से इसकी क्वालिटी बढ़ जाएगी, उसके लिए मुझे एक और काम करना पड़ेगा। तो मुझे क्या करना है कि यहाँ पर ये वाली जो इमेज है इस वाले इमेज के ऊपर आपको क्लिक करना है, यानी कि क्लिक करने के बाद कंट्रोल ए प्रेस करना है, जिससे ये फोटो आपका सेलेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद कंट्रोल सी के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर इस वाले इमेज के ऊपर आपको कंट्रोल भी करना है, जिससे कि यहाँ पर जो आपकी फ़ोटो है वो यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। और अभी जो आप यहाँ पे फ़ोटो देख सकते हो दोनों यहाँ पे सेम ही दिखाई दे रहा है, ठीक है। और अब आपको क्या करना है, इस फोटो को इस प्रकार से जूम कर लेना है। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो फोटो है ये ओरिजिनल है, ठीक है। ये ऊपर में जो इसका लेयर है वो ओरिजिनल है और सेम क्वालिटी में अभी फ़ोटो आपको दिखने वाली है। तो यहाँ पर इस वाले फोटो के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो लेयर पैनल में आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर दो लेयर है। सबसे पहला लेयर जो है यहाँ पे जीरो है, तो जीरो वाला जो लेयर है यहाँ पर देखिए इसका बैकग्राउंड रिमूव किया गया है और इसके अंदर जो मैंने कॉपी किया था इस लेयर को, यानी कि ओरिजिनल वाले फोटो को, तो यहाँ पर जो पेस्ट किया हमने वो लेयर वन के नाम से दिख रहा है। तो क्या करना है, कंट्रोल के साथ यहाँ पे जो बैकग्राउंड रिमूव किया गया है लेयर जीरो, इसके ऊपर कंट्रोल बटन को प्रेस करना है अपने कीबोर्ड में और क्लिक करना है। यहाँ पर ये फोटो जो है सेलेक्ट हो जाएगी। और उसके बाद अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है यहाँ पे लेयर वन पे।
और सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड में कंट्रोल शिफ्ट आई बटन को प्रेस करना है। जैसे ही आप कंट्रोल शिफ्ट आई बटन को आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो यहाँ पर आपका बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेगा। उसके बाद अपने कीबोर्ड में डिलीट बटन को प्रेस करना है। जैसे ही डिलीट बटन दबाएंगे तो यहाँ पर आपका फोटो जो है वो ओरिजिनल क्वालिटी में यहाँ पे इसका बैकग्राउंड रिमूव कर दिया गया है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं इसका फ़र्क दिखाता हूँ कि लेयर पैनल में जो यहाँ पे लेयर वन का बैकग्राउंड है, अगर मैं इसको हाइड कर देता हूँ तो फोटो देखिए कितना ज़्यादा ब्लरनेस हो चुका है। अभी मैं देखिए इसको मैं पूरा फुल जूम करता हूँ, देखिए कितना ब्लरनेस है। और जैसे ही ओरिजिनल वाले इमेज को यहाँ पर मैं शो करूँगा, देखिए क्वालिटी बढ़ गई है। देखिए कुछ इस प्रकार से आपकी क्वालिटी इन्हेंस हो जाती है। फोटोशॉप के अंदर ही किसी भी फोटो का बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो ऐसे चुटकियों में। दोस्तों अब इसको सेव करने का तरीका बताता हूँ। सेव करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे फाइल मेनू में क्लिक करना है और फाइल मेनू में क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेव एज का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर ही आपको क्लिक करना है। नीचे में एक ऑप्शन मिल रहा है आपको फॉर्मेट और फाइल नेम, तो सिंपली आपको फॉर्मेट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे पीएनजी के ऊपर आपको क्लिक करना है। और फाइल नेम में आपको क्या करना है, यहाँ पर कोई भी आ, यहाँ पे फाइल दे दीजिए और सिंपली इसको मैं क्या करता हूँ, लोकेशन को सेट करता हूँ मैं कहाँ पर इसको मैं सेव करना चाहता हूँ। तो डेस्कटॉप में जाऊँगा और एक फोल्डर को सेलेक्ट करके यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक करूँगा और ओके के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये फोटो आपका सेव हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि वो फोटो कहाँ पर सेव हुई है। तो देखिए दोस्तों मेरा जो यहाँ पे आ, फोल्डर है, इसी फोल्डर के अंदर ही मैंने सेव किया था, क्योंकि ये ओरिजिनल वाला फ़ोटो आप देख पा रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर इस वाले फ़ोटो को देखिए, यहाँ पर ये हमारा बैकग्राउंड रिमूव कर दिया गया है। तो पहले और अभी तो बहुत ही आसानी से ये रिमूव हो चुका है। दोस्तों भले ही इसको समझाने में थोड़ा टाइम लगा हो, लेकिन दोस्तों अगर आप इस टिप्स का इस्तेमाल करते हैं मात्र दोस्तों 15 से 20 सेकंड के अंदर आप किसी भी फोटो का बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो किसी भी फोटोशॉप में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, क्योंकि आपके सभी कमेंट्स को देखने के बाद ही डेली मैं आपके लिए नए वीडियोस लाता रहता हूं। और अगर आप कुछ इसी टाइप के वीडियोस को देखना पसंद करते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ इसी प्रकार के कमाल के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।